जय हिंद ईवी लवर्स, India में इलेक्ट्रिक रेवोल्यूशन दूर नहीं है और इस इलेक्ट्रिक रेवोल्यूशन का हिस्सा कौन नहीं बनना चाहता। और इसी क्रम में बहुत से बड़े प्लेयर्स के साथ साथ छोटे प्लेयर्स भी EV chargers लगाने जा रहे हैं। कुछ बड़े प्लेयर्स फास्ट चार्जर्स लगाएंगे हाईवे पे, तो कुछ स्लो चार्जर्स भी लगाएंगे सिटीज़ में। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि कौन कितने चार्जर्स लगाने जा रहा है। दोस्तों, ये डाटा मैंने काफ़ी मेहनत से इकट्ठा किया है। आपसे उम्मीद करता हूँ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके मेरा कॉन्फिडेंस बूस्ट करेंगे। India में लगभग सत्तर हज़ार पेट्रोल पंप्स हैं जो इंटरनल कंबशन इंजन की Range Anxiety को ख़त्म करते हैं। चलिए अब देखते हैं 2025 तक कितने EV chargers लगने वाले हैं इस देश में। सबसे पहले फास्ट EV chargers की बात करते हैं। इसमें सबसे बड़ा प्राइवेट प्लेयर है टाटा पावर, जो सन 2025 तक 10,000 फास्ट EV charging stations लगाएगा। अक्टूबर 2021 में ये 1000 से ज़्यादा का आंकड़ा छू चुका है। साथ ही मार्च 2022 तक 2000 EV charging stations का टारगेट है। इसमें 7 से 11 किलोवाट के स्लो चार्जर्स, 15 से 30 किलोवाट के फास्ट डीसी चार्जर और 50 किलोवाट तक के मैक्सिमम फास्ट चार्जर को शामिल होना है। टाटा पावर का प्लान पूरे भारत के हाईवेज पे चार्जर इंस्टॉल करना है। साथ ही टाटा का फ्यूचर प्लान है कि 200 किलोवाट तक का चार्जिंग स्टेशन भी लगाया जाए। आप टाटा पावर की इजी ऐप को स्मार्टफोन में इंस्टॉल करके सारे चार्जर्स की लोकेशन देख सकते हैं। साथ ही आप चार्जर को बुक कर सकते हैं और ऑनलाइन पे भी कर सकते हैं। इसके बाद नंबर आता है भारत की ऑयल पब्लिक सेक्टर यूनिट्स का, जिसमें IOCL, BPCL और HPCL शामिल हैं। ये तीनों मिलकर बाईस हज़ार EV charging station लगाएंगे, जिसमें एग्जिस्टिंग पेट्रोल पंप्स और नए पेट्रोल पंप भी शामिल होंगे। ये काम अगले तीन सालों में होने वाला है। इंडियन ऑयल दस हज़ार EV charging stations लगाएगा। भारत पेट्रोलियम सात हज़ार EV charging station लगाएगा अगले पाँच सालों में। वहीं हिंदुस्तान पेट्रोलियम पाँच हज़ार चार्जिंग स्टेशंस लगाएगा। साथ ही 2022 के एंड तक इंडियन ऑयल 2000 EV charging stations और बचे हुए दोनों भारत पेट्रोलियम और हिंदुस्तान पेट्रोलियम एक एक हज़ार चार्जिंग स्टेशंस लगाएंगे। इंडियन ऑयल हर 25 किलोमीटर पर 50 किलोवाट का चार्जिंग स्टेशन लगाएगा और हर 100 किलोमीटर पर 100 किलोवाट का फास्ट हैवी ड्यूटी चार्जर लगाएगा। अभी इंडियन ऑयल के 439 EV charging stations already हैं, हिंदुस्तान पेट्रोलियम के 382 हैं और BPCL के 52 हैं। इसके बाद हाल में ही केरला गवर्नमेंट ने भी अनाउंस किया था कि वो भी 100 फास्ट EV charging stations इसी फाइनेंशियल ईयर में लगाएगा। यानी कि टाटा पावर, ऑयल PSUs और केरला गवर्नमेंट मिलके ही बत्तीस हज़ार से ज़्यादा चार्जिंग स्टेशंस लगाने जा रहे हैं। चलिए अब बात करते हैं होम चार्जर्स और फास्ट पब्लिक चार्जर्स की, जो electric vehicle startups लगाएंगी। इसमें सबसे पहला नाम आता है Hero Electric का, जो खुद अकेले एक लाख दस हज़ार चार्जिंग स्टेशंस लगाएगी। पहले दस हज़ार EV chargers Hero Electric और मासिव मोबिलिटी नाम की EV startup लगाने जा रही है। इसका नाम मासिव मोबिलिटी चार्जिंग नोड होगा। इसके दो मॉडल आते हैं, एक मॉडल में एक चार्जिंग पोर्ट है और दूसरे मॉडल में वेब इंटरफेस के साथ साथ रियल टाइम ट्रैकिंग और मॉनिटरिंग सिस्टम भी लगे हुए हैं। दिल्ली में 52 चार्जर्स ऑलरेडी इन्होंने इंस्टॉल कर रखे हैं। इसके बाद Hero Electric और चार्जर नाम की EV startup एक लाख EV charger मिलके लगाएंगे। चार्जर EV ऐप को यूज करके आप चार्जर को लोकेट, उसका स्लॉट बुक और पेमेंट जैसी चीज़ें मॉनिटर कर पाएंगे। ये एक लाख चार्जिंग स्टेशंस तीन साल में लगाए जाएंगे। इसके बाद आती है ई बाइक गो नाम की ईवी स्टार्टअप, जिसने रगड़ जीवन और जीवन प्लस नाम के इलेक्ट्रिक स्कूटर्स उतारे थे। ई बाइक गो भी अकेले एक लाख चार्जिंग स्टेशंस लगाएगा और उसके लिए इसने छह सिटीज चुनी हैं, दिल्ली, हैदराबाद, बेंगलोर, इंदौर, पुणे और अमृतसर। साथ ही चार्जर को लोकेट करने के लिए ई बाइक गो ऐप भी लाएगा, जिससे आप चार्जिंग की कॉस्ट भी पे कर पाएंगे। इसके बाद आता है राफ्ट इलेक्ट्रिक मोबिलिटी नाम का ईवी स्टार्टअप, जो खुद अकेले एक लाख से ज़्यादा EV charging stations लगाएगा। इनके EV charger की कीमत पाँच हज़ार रुपये है, जो आप अपने घर के बाहर या किराने की दुकान में बाहर भी लगवा सकते हैं। इसके बाद आती है कज़म, जो बी एस ई एस के साथ मिलकर एक लाख EV charging stations लगाएगी दो हज़ार तेईस तक। पहले तीस हज़ार EV charging stations के लिए दिल्ली गवर्नमेंट हंड्रेड परसेंट Subsidy दे रही है। ये EV chargers mall, work places, hospital, shops और अपार्टमेंट्स में लगाए जा सकते हैं। दिल्ली गवर्नमेंट पहले तीस हज़ार स्लो चार्जर्स पे हंड्रेड परसेंट यानी कि छः हज़ार रुपये तक की मैक्सिमम Subsidy प्रोवाइड करेगी, जिसका फ़ायदा कज़म उठाना चाहती है। तो कुल मिलाकर ईवी स्टार्टअप्स लगभग चार लाख दस हज़ार EV charging stations लगाएंगे और टोटल फास्ट और स्लो चार्जर मिला लें तो ये आंकड़ा हो जाएगा करीब चार लाख बयालीस हज़ार, यानी कि ये एग्जिस्टिंग पेट्रोल पंप से बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। इससे लोगों की Range Anxiety ख़त्म होने लगेगी। हर गली मोहल्ले पार्क में EV charger लगे होंगे, घरों में भी इंडिविजुअल चार्जर होंगे सबके पास, साथ ही चार्जर और मल्टीप्लाई होते भी रहेंगे। ये तो बस अभी तक का आंकड़ा है जो स्टार्टअप्स लगाने जा रही हैं। अभी कई ईवी स्टार्टअप्स इस फील्ड में और उतरेंगी। उम्मीद है ये यूनिक वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर भी कर दें। जय हिंद दोस्तों।